Hello guys, welcome to chemical science. और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं application of dot product को। Application of dot product में हमने क्या-क्या चीज़ें डिस्कस करनी है उसको हम वन बाय वन यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ओके, तो जो फर्स्ट जो एप्लीकेशन पार्ट है Dot Product का, that is work. ठीक है, जो वर्क होता है वो it is the dot product of force and displacement. देखिए, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का जो Dot Product होता है वो वर्क डन होता है। अगर हमारे पास स्मॉल वर्क डन को डिफाइन करें, this is equal to force dot displacement vector, इस तरीके से समझिए। ठीक है, तो आपको ये चीज़ और पता होनी चाहिए कि जो हमारे पास वर्क होता है, work is a work is a scalar quantity. क्या होती है? Scalar quantity. ठीक है, तो ये Dot Product होता है फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का। अब देखो, इसको थोड़ा बहुत एक्सप्लेन कर लेते हैं। ठीक है, किस तरीके से। मान लेते हैं हमारे पास कोई एक ऑब्जेक्ट है, उसका मास m है। ठीक है, उस पर एक हम एक फोर्स अप्लाई कर रहे हैं इस डायरेक्शन में, किसी आर्बिट्रेरी डायरेक्शन में, यानी with theta angle with the horizontal. मान लेते हैं इस पर एक फोर्स अप्लाई कर रहे हैं हम, ठीक है, जो कि थीटा एंगल पर है विद हॉरिजेंटल के साथ। ठीक है, तो आप देखिए इस फोर्स के हमारे पास दो कंपोनेंट हैं। कौन से कंपोनेंट हैं? एक है एफ कॉस थीटा कंपोनेंट और एक है एफ साइन थीटा कंपोनेंट। यानी एक पैरेलल कंपोनेंट है, पैरेलल टू द सरफेस वाला कंपोनेंट है। एक कंपोनेंट इसको हॉरिजॉन्टल यानी इस डायरेक्शन में ले जाने की कोशिश करेगा और एक फोर्स जो होगा जो इसको वर्टिकल डायरेक्शन में ले जाने की कोशिश करेगा। अब सभी लोगों को पता है इसका फ्री बॉडी डायग्राम कैसे बनता है। ठीक है, तो नीचे की ओर वेट एम जी काम करता है। ठीक है, तो इस वेट एम जी को कौन सा फोर्स बैलेंस करेगा? एफ साइन थीटा। ठीक है, और इसके बाद देखिए ये जो एफ कॉस थीटा कंपोनेंट है ये इस ऑब्जेक्ट को इस हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ले जाने की कोशिश करेगा। मान लेते हैं ये कुछ टाइम बाद इस नई पोजीशन पे पहुँच जाता है। ठीक है, और डिस्प्लेसमेंट वो करता है डी एक्स डिस्प्लेसमेंट करता है। हमने यहाँ पे क्या लिखा है? डी एस। चलो हम यहाँ पे डी एस लिख लेते हैं। ठीक है, डी एस डिस्प्लेसमेंट करता है। आप, आपको लग रहा होगा यहाँ पर आपने तो डी एस लिखा है, बहुत छोटा सा डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए। मान लो कि मैंने यहाँ पर जूम कर रखा है। ठीक है, डी एस का मतलब है बहुत स्मॉल इंस्टेंट, मतलब इसको कहते हैं कि इनफाइट, मतलब इनफाइनेटिसिमल डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, ये बहुत स्मॉल डिस्प्लेसमेंट है। ओके, तो मान लेते हैं ये कुछ टाइम बाद यहाँ पर इस फोर्स अप्लाई करने की वजह से यहाँ पर पहुँच गया। तो देखिए, तो इसके लिए जो वर्क डन होगा, वर्क डन क्या होगा? D W, small work done small displacement के लिए। तो दैट इज इक्वल टू क्या लिखते हैं, फोर्स मल्टीप्लाई इसको मल्टीप्लाई समझ लेना, ठीक है, ये दिस इज मल्टीप्लाई डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो फोर्स हमारे पास कौन सा कंपोनेंट है, that is F cos theta component, और डिस्प्लेसमेंट है हमारे पास डी एस। अब देखिए हमारे पास क्या है, F D S cos theta, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, we can write it F vector dot D S vector. अब देखिए फोर्स भी एक वेक्टर क्वांटिटी है और डिस्प्लेसमेंट भी एक क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है, तो इन दोनों का Dot Product क्या होगा, that is scalar, क्योंकि ये scalar प्रोडक्ट है, दिस इज डी डब्ल्यू, ठीक है। अब इसके बाद देखिए जो हमारे पास पावर होती है, अब पावर भी हमारे पास एक तरीके से scalar क्वांटिटी होती है, तो पावर कैसे डिफाइन की जाती है, तो पावर को देखिए, या इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं। देखिए एक तरीका और है, ये तो बहुत स्मॉल चेंज के लिए है, तो अगर हम वर्क डन लिखें तो work done is simply force dot displacement vector, इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये भी हमारे पास एक रिप्रेजेंटेशन है। अब देखो पावर को हम डिफाइन करें तो पावर, पावर कैसे डिफाइंड होता है, रेट ऑफ डूइंग वर्क, ठीक है, ये इसको ये पावर डिफाइन होती है इस तरीके से। तो पावर को हम क्या लिखेंगे, तो power D W by D T लिखेंगे। तो डब्ल्यू के प्लेस पे हमारे पास क्या है, देखिए एफ डॉट एस वेक्टर, तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, D by D T, this is F dot S vector. आया समझ में। अब देखिए एफ हमारे पास फिक्स्ड कांस्टेंट है, तो हम इस एफ को बाहर ले लेंगे, F dot F vector dot D S vector by D T. अब आप लोगों को पता है D S by D T क्या होता है, velocity, rate of change of displacement vector is known as velocity. तो यहाँ से हम लिख सकते हैं power is equal to force dot velocity vector. तो ये हमारे पास आ गया पावर, जो कि कैसे डिफाइन होता है, the dot product of force and velocity. अब इसके बाद देखिए नेक्स्ट जो इसका एप्लीकेशन पार्ट है, that is law of cosine. Law of cosine भी किससे डिफाइन होता है, that is defined with the help of, with the help of dot product. अब हम डिफाइन करने वाले हैं third thing is law of कोसाइन। अब लॉ ऑफ कोसाइन कैसे डिफाइन करते हैं आपको पता है? नहीं पता है, ठीक है। तो लॉ ऑफ कोसाइन को हम समझ लेते हैं कि अगर हमारे पास ट्रायंगल्स की, अगर हमें देखो एक ट्रायंगल है, दो वेक्टर्स से रिप्रेजेंट किया जाता है, सपोज दैट कि A vector and B vector, तो इसको हम मान लेते हैं दिस इज ए वेक्टर। अब देखो अब ये क्या आएगा सी वेक्टर, उसको हम यहाँ पर वेक्टर एडिशन रूल अप्लाई करते हैं। देखो कैसे, जो सेम ऑर्डर में जो वेक्टर है उनको हम ऐड करते हैं, किसके इक्वल कहेंगे उसको, जो अपोजिट ऑर्डर में वेक्टर है। अब देखो हमारे पास जो सेम ऑर्डर में वेक्टर है, अप्लाई वेक्टर एडिशन रूल, तो हम क्या लिखेंगे देखो B vector plus C vector is equal to B vector plus C vector is equal to A vector. तो यहाँ से हमारे पास सी वेक्टर के प्लेस पे क्या हो जाएगा, C vector is written as A vector minus B vector. तो इस सी वेक्टर को हम क्या लिखेंगे, this is equal to A vector minus B vector लिखेंगे। आया समझ में? तो देखो A vector minus B vector. अब क्या करना है, इसका खुद के साथ सेल्फ Dot Product लिखना है, यानी इस तरीके से लिखिए C vector dot C vector, this is equal to A vector minus B vector dot A vector minus B vector. आया समझ में? जी बिल्कुल आ गया होगा समझ में। अब यहाँ पर देखिए इसे सी डॉट सी, यानी जो दो ऐसे वेक्टर्स हैं जो सेम डायरेक्शन में डायरेक्टेड हैं, यानी इनके बीच में जो एंगल है वो क्या है, जीरो है। तो हम इसको क्या लिखेंगे, तो magnitude of C vector is C, ठीक है। चलो इस, इस चीज़ को हम यहाँ पर डिफाइन कर लेते हैं, डिफाइन कर करते हैं, ठीक है। डिफाइन है कि magnitude of A vector is A, magnitude of B vector is B and magnitude of C vector is C. Okay, तो किस तरीके से लिखते हैं हम, तो इसको अभी रुकिए, अभी करते हैं, पहले पूरा लिख लेते हैं एक साथ, सभी को एक साथ हम यहाँ पर Dot Product करेंगे। अब देखो इसको इसके साथ Dot Product करना है, तो ए डॉट ए, इस ए वेक्टर को बी के साथ मल्टीप्लाई करना है, ए डॉट बी वेक्टर, फिर इसके बाद बी डॉट ए वेक्टर करना है, minus B dot A vector, फिर इसके बाद देखिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो हमारे पास आ जाएगा बी डॉट बी वेक्टर। इतना समझ में आया? तो देखिए अगर हमारे पास सी डॉट सी वेक्टर हैं तो उसको हम किस तरीके से लिखते हैं, देखो एक जनरल मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। अगर हमारे पास कोई भी एक वेक्टर है, दो वेक्टर्स हैं वी डॉट वी, ठीक है, तो इसको क्या लिखते हैं, magnitude of vector v, magnitude of vector v and cos of angle between them. Angle क्या है दोनों वेक्टर्स के बीच में, सेम डायरेक्शन में है ना, तो एंगल क्या होगा, जीरो होगा। तो ये तो एक हमारे पास क्या है, scalar क्वांटिटी है, बस इसके बाद डायरेक्शन देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो magnitude of v is v and this is also v, cos zero की वैल्यू होती है वन, तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास वी स्क्वायर। तो सिमिलर वे में अगर हमारे पास सेल्फ वेक्टर यानी एक वेक्टर है जिसको हम खुद से Dot Product करेंगे तो हमें क्या देगा वो, वी स्क्वायर देगा, या सी स्क्वायर देगा, सी डॉट सी होगा, ए डॉट ए होगा तो A square, B dot B होगा तो हमें क्या देगा वो, बी स्क्वायर। इतना आया समझ में? चलिए, तो सी डॉट सी हमारे पास आएगा, this is C square, A dot A हमारे पास आएगा A square minus A dot B. अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, ए डॉट बी को हम लिखेंगे अभी as it is A dot B. देखिए जो ए, जो Dot Product होता है वो कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो करता है, ठीक है। कम्यूटेटिव का मतलब है कि उसके ऑर्डर को अगर हम चेंज करेंगे तो उसके साइन में कोई चेंज नहीं आएगा। तो हम इसको, इस बी डॉट ए को भी क्या लिख सकते हैं, ए डॉट बी, तो प्लस बी स्क्वायर। अब देखो इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, twice of A dot B vector, और इसको हम लिखेंगे this is A square plus B square, this is equal to C square. इतना समझ में आया जी बिल्कुल। अब यहाँ से C square is equal to A square plus B square. अब यहाँ पर फिर वही dot product A dot B लगा देंगे हम, तो twice of magnitude of A vector, magnitude of B vector, cosine of angle between them. तो ये हमारे पास क्या आ गया, the famous law of cosine, ठीक है। अगर ये भी समझ लीजिए कि अगर हमारे पास दो एक ट्रायंगल है, ठीक है, ट्रायंगल्स के साइड गिवन हैं, तो अगर हमें एंगल फाइंड करना हो इन दोनों के बीच में, ये एंगल है थीटा एंगल, ठीक है, ए वेक्टर और बी वेक्टर के बीच में अगर हमें एक एंगल गिवन हो थीटा एंगल, तो हम यहाँ से कह सकते हैं, तो एंगल हमें फाइंड करना हो, ठीक है, एंगल फाइंड करना हो तो हम कोसाइन लॉ से फाइंड आउट कर सकते हैं। ये हमारे पास कोसाइन लॉ है। ऐसे ही साइन लॉ भी होता है, और साइन लॉ को हम वहाँ पर इस cross product में डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब देखिए last one is equation of plane को डिस्कस करेंगे हम। अब हम डिस्कस करने वाले हैं इक्वेशन ऑफ प्लेन को। इक्वेशन ऑफ प्लेन, अब देखिए इक्वेशन ऑफ प्लेन को किस तरीके से डिफाइन करते हैं। मान लेते हैं हमारे पास एक कोई प्लेन बनाते हैं सबसे पहले तो, हम क्या बनाते हैं, एक इक्वेशन ऑफ प्लेन बनाते हैं, ठीक है। मान लेते हैं यहाँ पर एक ओरिजिन हम चूज कर लेते हैं जिसके कोऑर्डिनेट zero comma zero comma zero हैं, और यहाँ पर, यहाँ पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं इस यहाँ से, ठीक है, एक परपेंडिकुलर, और यहाँ पर कोई एक पॉइंट पी कंसिडर करते हैं, ठीक है, इसको हम आर कंसिडर कर लेते हैं, आर वेक्टर, ठीक है। ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है हमारे पास, this is our perpendicular distance from the origin to the plane. आया समझ में? तो इसको हम एम कंसिडर कर लेते हैं। अब इसके बाद देखिए, इसके बाद क्या होने वाला है हमारे पास, जो हमारे पास जो परपेंडिकुलर लेंथ है ना, जो हमारे पास क्या perpendicular length, this P, this P is equal to, देखिए जो आर वेक्टर है हमारे पास, ये इसका प्रोजेक्शन है यहाँ पर। देखिए मान लेते हैं ये एंगल थीटा अगर फॉर्म करता है, ठीक है, विथ नॉर्मल के साथ, ठीक है, यहाँ पर कोई आर्बिट्री पॉइंट है, वो कहीं पर भी हो सकता है, यहाँ पर भी हो सकता है, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, कहीं पर भी, हमने यहाँ पर चूज़ किया, ठीक है। तो इसका प्रोजेक्शन इस पर क्या होगा, प्रोजेक्शन कैसे डिफाइंड होता है, आर मैग्नीट्यूड ऑफ आर लेंगे कॉस थीटा, तो हम देखेंगे इसको आर कॉस थीटा। आया समझ में जी? बिल्कुल। अब देखो अब क्या करना है हमको, इसको फिर से हम पी से मल्टीप्लाई करते हैं, मल्टीप्लाई, देखो multiply both side by P, both side अगर हम पी से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, देखिए P square, this is R P cos theta, देख सकते हैं। अब देखो आर पी कॉस थीटा क्या होता है, दैट इज, इसको हम देखते हैं R dot P vector P square, ये हमारे पास इक्वेशन ऑफ प्लेन हो जाएगी। अब ये क्या है, this is perpendicular distance from the, from the origin to the normal, normal to the plane, इस प्लेन पर नॉर्मल ड्रॉ किया हमने, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जो हमारे पास आर वेक्टर है, आर वेक्टर को इस तरीके से डिफाइन करेंगे, this is x I cap plus y J cap and Z K cap, and जो हमारे पास पी वेक्टर है, पी वेक्टर को हम P x I cap and P Y J cap and P Z K cap से डिफाइन करेंगे। आया समझ में? तो इस पॉइंट पी के कन-, अ, हाँ, सपोज that इसको हम एम कंसिडर किया तो ये लेंथ हमारे पास पी है, this is our equation of plane, ठीक है। इसके अलावा भी हमारे पास और भी एप्लीकेशंस है, जैसे हम इलेक्ट्रिक फ्लक्स, मैग्नेटिक फ्लक्स, ये सभी चीज़ें भी हमारे पास क्या होती हैं, एक वेक्टर नहीं, एक scalar क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करती हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में, तो बाय बाय।